हमारे एक दर्शक ने पूछा है कि क्या हुआ जब भगवान बुद्ध ज्ञान प्राप्त करने के बाद में सारनाथ पहुंचे और वहाँ जो उनके पुराने साथी थे उनसे मिले। ये बहुत ही अच्छा प्रश्न है, क्योंकि जब सिद्धार्थ गौतम को यानी बोधिसत्व गौतम को वैशाख पूर्णिमा को बुद्धत्व प्राप्त हुआ, highest information, highest knowledge, highest ज्ञान, जानकारी, एनलाइटमेंट हुआ उनको, तो बहुत सात हफ्ते तक तो वो ये सोचते रहे कि ये जो उन्हें मिला है ये कैसा है कैसा नहीं है, एक उस लंबी कहानी है उसके पीछे। उसके बाद में उन्होंने सोचा कि हालांकि ये थोड़ा सा जो इन्फॉर्मेशन है यानी नॉलेज है या जो ज्ञान है ये थोड़ा सा ज़्यादा गूढ़ है, ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है, ज़्यादा गहरा है, इसको हर आदमी या आम आदमी पूरी तरह से नहीं समझ पाएगा। फिर भी उन्होंने ये सोचा कि कुछ लोग ऐसे हैं जो इसको जानते हैं तो मुझे ये बांटना चाहिए, फैलाना चाहिए। इस सीरीज में वो सबसे पहले अपने पुराने जो टीचर थे उनके पास गए, मगर पता चला कि टीचर सारे के सारे एक्सपायर हो चुके हैं, ख़त्म हो चुके हैं। तो उन्होंने सोचा कि कहाँ जाए, कहाँ जाएं, तो उन्हें लगा कि जो उनके पुराने पांच साथी थे, कौंडिय, वप, भद्दिय, महानाम और अस्सजी, तो कौंडिय, वप, भद्दिय, महानाम, अस्सजी उनको छोड़ के चले गए थे जब उन्होंने खीर खाना यानी बीच में खाना खाना शुरू किया था। तो वहाँ ढूंढते ढूंढते पहुँचे, पता चला कि वो सारनाथ का जो मृगदाय है, मृगदाय एक जंगल है जहाँ मृग वगैरह बहुत रहते हैं, वहाँ पर हैं। तो वो पैदल गए वहाँ और पैदल चल के उनको आठ दस दिन जो भी लगे वहाँ पहुँचे। वो पहुँचने के बाद में दूर से आते हुए उन्होंने देखा पांचों ने कि ये भगवान बुद्ध तो नहीं कहेंगे उस समय, ये कहेंगे कि सिद्धार्थ गौतम है, सिद्धार्थ गौतम है। तो उन्होंने डिसाइड किया कि ये तो बड़ा कमज़ोर, निकृष्ट या कि एक, एक तरह से कहें कि पाखंडी या आडमकारी व्यक्ति है, इसने तो खाना खा लिया, इसने अपनी तपस्या छोड़ दी, तो इसको हम कोई भी इज्जत नहीं देंगे, इसका कोई भी आतिथ्य स्वीकार नहीं करेंगे, ना ही हम इससे बात करेंगे और ना ही हम इसको कोई रेस्पॉन्स करेंगे। ऐसा उन पांचों ने आपस में सलाह मशवरा किया। मगर अब सिद्धार्थ गौतम बुद्ध की चाल बदल गई। अब सिद्धार्थ गौतम बुद्ध का पूरा पूरा जो पर्सनैलिटी है, जो व्यक्तित्व है, वो बदल गया। क्या हुआ इस बीच में? क्योंकि लोग अपनी पर्सनैलिटी को बनाने के लिए बहुत सारा काम करते हैं। बहुत बढ़िया महंगे कपड़े पहनेंगे, बड़ी बड़ी ऊंची ऊंची घड़ी रखेंगे, सोने का चांदी का कुछ ना कुछ लगाएंगे, बड़ा महंगा पेन होगा, एक बहुत बड़ी कार होगी, उससे भी बात नहीं बनेगी तो बड़ा घर होगा, बड़े बैंक बैलेंस होंगे, एक शादी करेगा। अब यहाँ शादी करना भी क्या बोलते हैं स्टेटस सिंबल हो गया है, तो चार चार शादी करेगा, छः छः शादी करेगा, दस दस शादी करेगा।
घर में अथाह सामग्री होगी, खूब घूमेगा, खूब बखान करेगा, सब्जी के स्टाइल करेगा, महंगे महंगे सामान खरीदेगा और अय्यासी के 500 रास्ते बताने के लिए बातों में घमंड आ जाएगा। बात बताएगा तो ऐसे बताएगा जैसे दुनिया का राजा है, जब बात करेगा तो ऐसे करेगा जैसे पूरी दुनिया की बातें जानता है, इतना ज़्यादा जानकार है। दूसरे आदमी पर रौब करने के लिए, दूसरे आदमी को अपने अंदर करने के लिए, उसको दबाने के लिए, उसे गुलाम बनाने के लिए, उसको प्रेशराइज करने के लिए 500 तरह की चीज़ें पूरी दुनिया ने ईजाद की हुई हैं। तो किसी आदमी को जब रौब डालना हो और वो खोखला हो अंदर से, अंदर से उसके पास कोई ज्ञान ना हो, कोई जानकारी ना हो, तो वो बाहर से बहुत सारी चीज़ें ओढ़ लेता है और बाहर से बहुत सारी चीज़ें वो डाल लेता है और वो ऐसा दिखाता है जैसे वो दुनिया जानता है। अगर आप किसी बहुत बड़े किसी आदमी के ऑफिस में जाएंगे, बेशक कुछ कुछ ना जानता हो, उसका बहुत बड़ा केबिन देखेंगे तो आप उसका केबिन देख के उससे इम्प्रेस हो जाएंगे। किसी के कपड़े बहुत बड़े देखेंगे तो इम्प्रेस हो जाएंगे। किसी की बहुत बढ़िया कार देखेंगे, घर देखेंगे, उसका स्टेटस सिंबल देखेंगे या उसकी बहुत बड़ी नौकरी देखेंगे या उसका बहुत बड़ा ओहदा देखेंगे तो आप इम्प्रेस हो जाएंगे। आपको नहीं पता कि वो अंदर से कैसा है कैसा नहीं है, अंदर से क्या है उसके अंदर, मगर बाहरी चीज़ देख के इम्प्रेस। ये आज की दुनिया का सच है। उस समय भी थोड़ा बहुत रहा रहा होगा, मगर बुद्ध जैसा व्यक्ति यानी सिद्धार्थ जो अब बुद्ध बन चुका है, वो तो अपना सारा इतनी ज़मीन जायदाद, क्योंकि किसान था, किसान का बेटा था, सबसे बड़े किसान का बे, बेटा था। शाक्य कुल के अंदर एक हज़ार हल चलते थे उसके घर में। वो मुंह से कुछ बात बाद में बोलता था, वो पहले पूरी होती थी, क्योंकि उसके पास इतना सारा धन और धान्य, धान्य मतलब जो गेहूं और जो धान था बहुत ज़्यादा होता था। तो जब वो व्यक्ति सब कुछ छोड़ के आ गया और अब वो उससे भी बड़ी चीज़ें छोड़ दी उसने, तब तो उसने फिजिकल चीज़ें छोड़ी थी, तब तो उसने जो छोड़ा था वो बाह्य रूप छोड़ा था, धन दौलत ज़मीन और स्टेटस छोड़ के आया था, यहाँ तक कि अपनी सब चीज़ उसने छोड़ दी। मगर अब जो उसने छोड़ा है, अब जो छोड़ा उसने वो कमाल का छोड़ा है। उसने अपनी सारी ईर्ष्या छोड़ दी, उसने अपनी सारी जलन छोड़ दी, अहम छोड़ दिया, घमंड छोड़ दिया, कड़वी बातें छोड़ दी। अब उसके अंदर करुणा है अनंत, अब उसके अंदर मैत्री है अनंत है, अब उसके अंदर उपेक्षा समता अनंत आ गई है, अब उसके अंदर मुदिता अनंत है, प्रसन्नता ही प्रसन्नता है। तो उसकी चाल बदल गई। ये नेचुरल होता है, कोई व्यक्ति जब अपनी सारी बुराई छोड़ देता है तो वो अपने फटे पुराने कपड़े में भी, अगर उसके बाल भी बिखरे हुए हैं, चाहे वो नहाया है या नहीं नहाया है, उसने दाढ़ी बनाई है नहीं बनाई है, उसके चेहरे से बहुत ही सुंदर और बहुत ही शांति प्रिय एक तरह से वेव्स और किरणें निकलती हैं। जैसे आपने छोटा बच्चा देखा होगा, छोटा बच्चा इन सबसे मुक्त होता है, इसलिए छोटा बच्चा सबको प्यारा लगता है। मगर जैसे जैसे वो बच्चा बड़ा होता है वैसे वैसे वो अपनी सारी गंदगी इकट्ठी करता रहता है। वो सब काम जितने भी दुनिया के हैं वो निकम्मा हो जाएगा, आलसी हो जाएगा, वो जो झूठ बोलना शुरू कर देगा, वो चोरी करना शुरू कर देगा, वो बहाने बनाने शुरू कर, कर देगा। तो ये सारी बुराइयां उसके अंदर जब आती जाती हैं तो उसका चेहरा और शरीर भी ख़राब हो जाता है और उसकी मासूमियत भी ख़राब हो जाती है। और धीरे धीरे आपने देखा होगा उसका चेहरा क्रूर हो जाता है और वो ख़राब, उसकी बातें, उसकी आवाज़ भी खराब खराब हो जाती है। तो ये बॉडी का नेचुरल फिनोमिना है। तो अब बुद्ध तो बिल्कुल शुद्ध हो गए, बच्चे की तरह हो गए और आभा उनकी चमक हो गई। तो वो जो जा रहे हैं कदमों से, तो वो पांचों पांचों उन्हें देख रहे हैं कि अरे अब ये वो सिद्धार्थ नहीं है। और जैसे जैसे वो पास आते जा रहे हैं वैसे वैसे उनके इरादे ढीले पड़ते जा रहे हैं। और उनके पास से आते आते वो किरणें बुद्ध से ऐसे निकलती हैं कि वो भी सारे सारे प्रसन्न हो जाते हैं और उनका सारा बैर चला जाता है। एक व्यक्ति उनके हाथ से चीवर ले लेता है, दूसरा वाला जो उनका साथी है वो पानी लेके आता है, वो पानी लाता है ताकि थके हुए हैं, उस समय खड़ाऊ और चप्पल तो नहीं होती थी तो पैर पैर धोने हैं। एक एक पैर पोंछने का कपड़ा लेके आता है, एक वहाँ आके स्टूल लगाता है और एक कहता है कि आप क्या बोलते हैं पैर धो लीजिए, और बुद्ध अपने पैर धोते हैं स्वयं। ये ध्यान देने वाली बात है कि बुद्ध अपने पैर स्वयं धोते हैं, यानी बुद्ध जैसा व्यक्ति कभी भी किसी से इस तरह की कोई सेवा नहीं ली कि कोई उनके चरण धोए या चरण धो के उनको पिए या चरण धो के उनको अमृत समझे। तो बुद्ध ने जब वहाँ चरण धोए तो उसका जिक्र है, इसका साफ लिखा हुआ है कि बुद्ध ने अपने चरण स्वयं धोए। और वहाँ जो जितने भी वो पांचों के पांचों लोग थे उनको पांचों को वहाँ उन्होंने बताया और सिखाया कि उन्होंने क्या सीखा और क्या नहीं सीखा। और ये जो वहाँ उन्होंने पाद ओदक बोलते हैं, ओदक माने पानी होता है, यानी कि पाद ओदक लेके आया, पाद धोने का पानी, या पाद पुच्छन बोलते हैं, यानी जो तौलिया होता है पैर पोंछने का उसे पाद पुच्छन बोलते हैं। पाद पीठ जिस पे बैठ के क्या बोलते पैर धोते हैं उसको पाद पीठ बोलते हैं। तो बुद्ध ने वहाँ अपने पैर धोए और इस तरह से पांचों के पांचों जो शिष्य थे वो पांचों उनके पहले पहले बिल्कुल तो नहीं कहेंगे, मगर क्योंकि पंचवर्गीय बोलते हैं, पांच वर्गीय मतलब है पांच भिक्खु उनके शिष्य बने और उन्होंने वहाँ पे धम्म को सीखा। धन्यवाद। इसको धम्मचक्क प्रवर्तन भी बोलते हैं।